साथियों, आज मेरे द्वारा आप सभी के बीच समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत सामान्य अध्ययन में पूछे जाने वाले सामान्य विज्ञान के वे महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के बीच पूछे जाने वाले हैं, जो कि आप सभी के परीक्षा के दृष्टिगत अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। और इन सारे प्रश्नों को आप सभी के बीच लाए जाने का एकमात्र उद्देश्य है कि आप सभी अपनी तैयारी का पुनरावलोकन कर सके, साथ में यह जान सके कि परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। साथियों, यदि आप इन प्रश्नों में अधिकतम प्रश्नों को हल कर लेते हैं तो ये मान के चलिए कि आपकी तैयारी बेहतर है, और यदि आप अधिकतम प्रश्नों को हल नहीं कर पाते हैं तो निश्चित रूप से आप और भी अभ्यास करिएगा। तो आइए जानते हैं प्रथम प्रश्न। यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो निम्न में से कौन सा परिणाम सही होगा? इसके लिए आपको 10 सेकेंड का समय दिया जाता है। इसका सही उत्तर होगा साथियों ऑप्शन ए, वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। ठीक है, पृथ्वी की सतह के निकट किसी पिंड पर लगने वाला पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल यदि अचानक लुप्त हो जाए तो वस्तु का भार शून्य हो जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। इस प्रकार से साथियों इसका सही उत्तर हुआ ऑप्शन ए। दूसरा क्वेश्चन आपके बीच है, शीतकाल में जब झील की ऊपरी सतह का पानी बर्फ में बदल जाता है फिर भी जलीय जंतु जीवित रहते हैं क्योंकि? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। साथियों, शीतकाल में झील की ऊपरी परत जीरो डिग्री सेल्सियस तक ठंडा होने पर पर बन जाती है, परंतु नीचे का जो जल होता है वो फोर डिग्री सेल्सियस पर द्रव्य अवस्था में रहता है। इससे झीलों या तालाबों में बर्फ के नीचे फोर डिग्री पर पानी रहता है, जिससे मछलियाँ एवं अन्य जलीय जंतु जीवित रहते हैं। इस प्रकार साथियों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। तीसरा क्वेश्चन है, प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होते हैं वे हैं। प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो चर प्रभावित होते हैं वे हैं।
साथियों, जब कोई प्रकाश तरंग वायु से कांच या एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो प्रकाश की आवृत्ति वही रहती है, लेकिन उसका तरंग दैर्घ्य तथा वेग बदल जाता है। इस प्रकार से इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, तरंग दैर्घ्य एवं वेग। चौथा क्वेश्चन है, ध्वनि के पुनरुत्पाद के लिए एक सीडी ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है। ध्वनि के पुनरुत्पाद के लिए एक सीडी अर्थात कॉम्पैक्ट डिस्क ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है। साथियों, सीडी प्लेयर में प्रयुक्त लेंस पराबैंगनी लेजर प्रकाश को उत्सर्जित करता है, जो सीडी की चमकदार सतह से परावर्तित होकर ध्वनि उत्पन्न करता है। इस प्रकार से साथियों, इसका सही उत्तर होगा लेजर बीम। फिर से सुने, इसका सही उत्तर होगा option C, laser beam. Next question, किसी तारे का रंग दर्शाता है, किसी तारे का रंग दर्शाता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, उसका ताप। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, उसका ताप। आपके बीच छठवां क्वेश्चन है, खतरे के संकेतों के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है क्योंकि खतरे के संकेतों के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है क्योंकि। साथियों, यह क्वेश्चन आप सभी के परीक्षा के दृष्टिगत अत्यंत ही महत्वपूर्ण है और इसका सही उत्तर है साथियों ऑप्शन ए, इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इस वजह से लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है। खतरे का सिग्नल लाल रंग के बनाए जाने का साथियों सर्वप्रमुख कारण है कि लाल रंग सबसे कम प्रकीर्णित होता है तथा यह दूर से सर्वाधिक स्पष्ट दिखाई देता है। वायुकणों में कम विकृत होने वाला लाल रंग व्यक्ति तक अधिक मात्रा में पहुंचता है और दिखाई पड़ता है तथा उद्देश्य की पूर्ति होती है, जिस कारण से लाल रंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए।
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, व्यक्ति की ऊंचाई का आधा। व्यक्ति के ऊंचाई का आधा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वह कुरकुरे हो जाते हैं क्योंकि जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वह कुरकुरे हो जाते हैं क्योंकि इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है, इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है, जिसके कारण सिले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए, हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। कारण है, हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर को आप चुनें। सफ़ेद तथा हल्के रंग के कपड़े ऊष्मा के कम अवशोषी होते हैं, इसलिए इन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। अतः विकल्प एक सही होगा, क्योंकि ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं क्योंकि चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं क्योंकि साथियों, ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए द्रव्यात्मक माध्यम का होना अत्यंत ही आवश्यक है, परंतु चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने के कारण वहाँ द्रव्यात्मक माध्यम नहीं है, इसलिए चंद्रमा पर ध्वनि तरंगों का संचरण नहीं हो पाता। फलतः चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं। इस प्रकार से ऑप्शन इसका बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अतिचालक का लक्षण है। अतिचालक का लक्षण है। इसका सही उत्तर होगा साथियों ऑप्शन सी, शून्य पारगम्यता। अतिचालक का लक्षण है शून्य पारगम्यता। इस प्रकार से इसका आंसर सी सही होगा। साथियों, इस टॉपिक से कई प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन ये भी बनता है कि अतिचालकता किस तापमान पर अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो सकती है जिससे लाखों रुपए की बचत हो। तो ऐसी स्थिति में साथियों इसका आंसर हो जाएगा सामान्य तापमान पर। क्वेश्चन आता है कि किस किसी अतिचालक द्वारा प्राप्त अधिकतम ताप प्राप्त होता है या अधिकतम ताप होता है तो 133 केल्विन पर किसी अतिचालक द्वारा प्राप्त अधिकतम ताप होता है 133 केल्विन। इस प्रकार से साथियों यह टॉपिक लगभग एक से दो साल के गैप पर जरूरी इस टॉपिक से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो जरूरी इस टॉपिक को गंभीरता के साथ आप अध्ययन करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है। परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन पर। जी हाँ साथियों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन पर। और साथियों यह टॉपिक भी परीक्षा के दृष्टिगत अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। कई प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पूछे जाते हैं परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन है और हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत है। तो ऐसी स्थिति में ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन सही उत्तर हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाइड्रोजन बम निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है, तो उत्तर हो जाएगा अनियंत्रित संलयन की अभिक्रिया। और इसके जो भी अत्यंत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसे आप अवश्य ही प्रीवियस क्वेश्चन के अंतर्गत देखेंगे साथियों। अब आपके बीच नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न को सुमेलित कीजिए, जो कि आविष्कारक और आविष्कार से संबंधित है और इसके लिए आप सभी को पंद्रह सेकेंड का समय दिया जा रहा है। इसका सही उत्तर होगा साथियों ऑप्शन ई। जी हाँ साथियों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ई, जॉन गुटेनबर्ग आविष्कार किए हैं प्रिंटिंग प्रेस का, डब्ल्यू के रोंटजन आविष्कार किए एक्सरे का, माइकल फैराडे ने आविष्कार किया है डायनेमो का और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए।
साथियों, यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई बार इस क्वेश्चन को पूछा गया है सेपरेट भी, सुमेलित करने के लिए भी और कथन कारण में भी। और साथियों, इसका सही उत्तर अब मैं आप सभी को बताती हूँ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। जी हाँ साथियों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, केंद्रीय उच्च तिब्बतम अध्ययन संस्थान वाराणसी में है। ठीक है, केंद्रीय उच्च तिब्बतन अध्ययन संस्थान वाराणसी में है। इंदिरा गांधी विकास अनुसंधान संस्थान मुंबई में है। राष्ट्रीय मनोस्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में है। केंद्रीय अंग्रेजी तथा विदेशी भाषा संस्थान हैदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप बहुतायत में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों में निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? जी हाँ, पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप बहुतायत में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों में निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? साथियों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए सोडियम। जी हाँ साथियों, इसका सही उत्तर होगा option A sodium. Sodium lamp से पीली रोशनी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक रूप में सूखी बर्फ है। रासायनिक रूप में सूखी बर्फ है। साथियों, इसको सुर्ख शुष्क बर्फ भी कहा जाता है। जी हाँ साथियों, इसको शुष्क बर्फ भी कहा जाता है और कई प्रकार से इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं और एक बार नहीं, कम से कम 10 से 20 बार इस क्वेश्चन को रिपीट किया गया है। आप इसका सही उत्तर होगा साथियों ऑप्शन डी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। जी हाँ साथियों, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? साथियों, हाइड्रोजन बिना हवा की उपस्थिति में नहीं जल सकती। यदि हवा की उपस्थिति में हाइड्रोजन को जलाया जाएगा तो यह ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया कर जल का निर्माण करेगी। इस प्रकार से साथियों, इसका उत्तर होगा ऑप्शन डी पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी जैव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व है। सभी जैव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व है।
इसका सही उत्तर होगा साथियों कार्बन, अर्थात ऑप्शन सी। संसार के सभी जैव पदार्थ कार्बनिक यौगिकों से बने होते हैं। कार्बनिक यौगिकों से कार्बन अनिवार्यता पाया जाता है। प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? इसका सही उत्तर होगा साथियों ऑप्शन डी पॉलीएथिलीन। जी हाँ साथियों, इसका सही उत्तर होगा option D polyethylene. Next question है, कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ है। कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ है। साथियों, यह क्वेश्चन लगभग 10 से 12 बार आप सभी के परीक्षा में पूछा गया है और कई प्रकार से इस प्रश्न को पूछा गया है, कथन कारण में सुमेलित करने के लिए और सेपरेट भी। तो इसका उत्तर साथियों होगा ऑप्शन सी सिल्वर आयोडाइड। जी हाँ साथियों, कृत्रिम वर्षा हेतु प्रयुक्त पदार्थ होता है सिल्वर आयोडाइड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीट संवर्धन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के बीच आ रहा है, कीट संवर्धन क्या है? साथियों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान कीट संवर्धन है। कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान को कीट संवर्धन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? साथियों, इसका सही आंसर होगा वृद्ध, अर्थात ऑप्शन डी। जेरेंटोलॉजी जीव विज्ञान की एक उपशाखा है जिसका संबंध वृद्ध व्यक्तियों से है। वृद्धावस्था में मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं तथा शरीर के अंग भी युवावस्था की तरह कार्य नहीं कर पाते हैं। अतः इन सारी परिस्थितियों का वैज्ञानिक अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। लौंग है, लौंग है। इसका सही उत्तर होगा साथियों बंद कलिया, लौंग बंद कलिया है। साथियों, आज जो भी आप सभी के बीच सामान्य विज्ञान से संबंधित प्रश्न लाया गया वो आप सभी के परीक्षा के दृष्टिगत अत्यंत ही महत्वपूर्ण है तथा इस उद्देश्य से लाया गया कि आप सभी अपने परीक्षा से संबंधित जांच कर सके कि सामान्य विज्ञान की तैयारी आपकी किस स्तर पर है। यदि आप क्वेश्चन मैक्सिमम इसका सॉल्व करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी बेहतर है। और कितना क्वेश्चन आपका सही हुआ अवश्य ही कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा, ताकि आप सभी के द्वारा किए गए सही प्रश्नों की संख्या को देखते हुए मेरे द्वारा आप सभी के बीच अन्य जो स्टडी मटेरियल है वो उपलब्ध कराई जाएगी। तो अवश्य ही ईमानदारी के साथ जितने क्वेश्चन आप सही किए होंगे अवश्य ही कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप बताएँगे। साथियों, आप सभी द्वारा कमेंट में किए गए प्रश्नों को मैं अवश्य ही पढ़ती हूँ, देखती हूँ कि आप सभी की तैयारी के क्या चरण हैं, क्या इस तरह कहाँ कहाँ कठिनाइयाँ आ रही हैं, उसके क्रम में उन तमाम समस्याओं को दूर करने का भी प्रयास किया जाता है। आज बस इतना ही साथियों, और नेक्स्ट वीक आप सभी के बीच पुनः टेस्ट सीरीज इसी फॉर्म में लाया जाना है। आप सभी अवश्य ही टेस्ट सीरीज वाले प्लेलिस्ट में जाइए और देखिए कि रविवार को किस सब्जेक्ट से संबंधित आप सभी का टेस्ट होने वाला है, और इस वीक आप अवश्य ही अपनी तैयारियों को जारी रखेंगे। साथियों, दौर कितना भी मुश्किल हो, यदि आप हौसले के साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते हैं तो नकारात्मक दौर, कठिन दौर भी आपके लिए सफलता से भर जाता है। तो आप अवश्य ही पूर्ण ऊर्जा के साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। निश्चित रूप से साथियों आप सफल होंगे। और जाते जाते एक महत्वपूर्ण टिप्स फिर से मैं आप सभी को दे रही हूँ। साथियों, आप अवश्य ही साइंस की यदि तैयारी कर रहे हैं तो लूसेंट का सामान्य ज्ञान का जो साइंस का पोर्शन है तथा किरण सामान्य ज्ञान का जो साइंस का पोर्शन है उसकी उसे आज और कल में जरूर पढ़ लीजिएगा इस सारे क्वेश्चन करने के बाद। और साथ में लूसेंट का जो सामान्य विज्ञान का पोर्शन है उसको ज़रूर कवर करेंगे और जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन है उसको ज़रूर आप सॉल्व करेंगे। साथियों, आप सभी द्वारा लगातार ये पूछा जाता है कि क्या प्रीवियस क्वेश्चन से टेस्ट का अभ्यास करना उचित होगा? साथियों, मैं बोलूँगी बिल्कुल। प्रीवियस क्वेश्चन से यदि आप प्रैक्टिस सेट करेंगे तो निश्चित रूप से आप लाभ की स्थिति में होंगे। उसका कारण है साथियों, आप सभी के परीक्षा में जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनमें लगभग thirty percent plus question previous question से रिलेटेड होते हैं, जो कि कई प्रकार से प्रश्न के स्वरूप को विभिन्न आयामों से पूछकर पूछे जाते हैं। तो आप अवश्य ही प्रीवियस क्वेश्चन का अध्ययन करेंगे एक टेस्ट सीरीज के रूप में, प्रैक्टिस सेट के रूप में। इसी आशा संदेश के से साथ मैं Seema Gupta आज आप सभी के लिए शुभकामना संदेश देना चाहती हूँ कि निश्चित रूप से आप अपने लक्ष्य में सफल हो। नमस्कार।